आप काली के बारे में बोले, काली आपको दंडित करेगी, तो मैंने कहा मेरे पास लठ पड़ा है, हम्म, वो नहीं देखा, लठ पड़ा है मेरे पास, ऐसे कैसे काली आ जाएगी? सुख की प्राप्ति के लिए आप परमात्मा की पूजा करते हो, ध्यान में रखना। दुखी व्यक्ति ही मंदिर में जाता है। कभी आपने ख्याल किया, जब आपके ऊपर कोई विपत्ति होती है, आप दुखी होते हो, कोई संकट आ गया होता है, तो ही आप मंदिर में जाते हो माथा टेकने के लिए, अन्यथा आपको पता ही नहीं होता कि मंदिर भी जाना है। आज यही नुकसान से भरे भरे लोग इन लोगों के पास जाते हैं। ये बाबा करौली, ये बागेश्वर धाम, ये शक्ति पुंज, क्या क्या नाम रखे हैं। प्रणाम बाबा जी, आपके प्रवचन रोज सुनती हूँ। अगर प्रकृति ही कर्मों का लेखा जोखा रखती है तो हम भगवान को क्यों माने? अगर मानना है तो कौन से भगवान को माने? दुनिया में कितने प्रकार के भगवान हुए हैं, समझ नहीं आता। माने या ना माने, सही रास्ता दिखाएं। धन्यवाद। यही तो भगवान बुद्ध ने कहा, भगवान नहीं है, परमात्मा नहीं है, क्योंकि अगर प्रकृति ही लेखा जोखा रखती है आपके प्रत्येक कर्म का, तो फिर भगवान त्याज्य हो जाते हैं, भगवान सार्थक नहीं रहते, भगवान की कोई जरूरत नहीं रहती। तो बुद्ध ने कहा, जब प्रकृति ही सारा लेखा जोखा करती है तो परमात्मा को मानने की जरूरत नहीं। परमात्मा एक बेहुदा शब्द है।
दो में से एक ही सत्ता को मानना होगा जो स्वयंभू हैं। बुद्ध ने जब कहा, या तो प्रकृति स्वयंभू है, खुद से पैदा हो गई, या परमात्मा स्वयंभू है, खुद से पैदा हो गए। तो दोनों में से एक सत्ता को स्वीकार करना होगा, क्योंकि स्वयंभू सत्ता दो नहीं होती, एक होती है। परमात्मा को हम क्यों माने अगर प्रकृति ही लेखा जोखा करती है? तो बिटिया मत मानो, आवश्यकता भी नहीं, क्या जरूरत है? जब एक स्वयंभू शक्ति है जो तुम्हारे कर्मों का लेखा जोखा रखती है और वो जरा भी पार्शियलिटी नहीं करती, ना ही तो वो अन्यायकारी है, सबको उचित कर्मों के हिसाब से दंड और पुरस्कार देती है। तो, तो सवाल नहीं है कि अगर माने तो किस भगवान को माने, कितने भगवान हैं और उनमें से किस भगवान को माने। ये थोड़ा प्रश्न को लंबा खींच लिया। पहले प्रश्न के अंश पे आ जाओ। यही बुद्ध ने कहा था। और बुद्ध ने क्यों कहा, इसका बेसिक कारण भी आपको बतला देता हूं। इसका बेसिक कारण था कि बुद्ध ने देखा कि मेरे आसपास दुखी लोगों की कतार है, अभावग्रस्त लोगों की कतार है, वासनाओं से भरे हुए लोगों की कतार है, और तुम दुखी हो इस कारण से कि तुम्हारी वासनाएं पूरी नहीं होती, तुम दुखी हो। तो बुद्ध ने कहा परमात्मा को छोड़ दो, उसकी कोई आवश्यकता नहीं। पहले आवश्यकता किसकी है? पहले आवश्यकता है सुखी होने की।
परमात्मा को मानने की आवश्यकता ही नहीं, बिना माने भी काम चल जाएगा। तो बुद्ध ने कहा ये चौदह प्रश्न मुझसे कोई ना पूछे। ये प्रश्न अव्याकृत प्रश्न है, जो व्याकरण में नहीं आते, जो उच्चारण में नहीं आते, जो कहे नहीं जा सकते, जो व्यर्थ हैं। तो उन चौदह प्रश्नों के वो जवाब भी नहीं दिया करते थे। तो आज बिटिया जो तुमने पूछा वो बहुत साल पहले, करीब ढाई हजार साल पहले बुद्ध बोल गए थे। नीत्शे ने कहा परमात्मा मर गया है। मार्क्स कहता परमात्मा है नहीं। लेकिन बुद्ध का तीसरा वचन, वो कहते परमात्मा की कोई जरूरत नहीं। जब एक न्यायिक शक्ति है और वो प्रकृति है और वो सब कुछ करती है, तो फिर परमात्मा की आवश्यकता कहाँ रह जाती है? तो उसको छोड़ दो, क्यों व्यर्थ में घसीटे चले जाते? कारण क्या था? कारण था कि वास्तव में आप दुखी हो, वास्तव में आपको अपने दुख से निजात चाहिए। यह है आपकी बेसिक प्रॉब्लम। और इस बेसिक प्रॉब्लम को आप अन्य अन्य डायमेंशंस में ले जाते हो, आपका संतुलन बिगड़ जाता है। जब आप पूछना कुछ चाहते हो, आपकी बेसिक नीड कुछ है और आप पूछ कुछ लेते हो, यहां गलती खा जाती हो। जरा भी आवश्यकता नहीं है परमात्मा की और परमात्मा को मानने की। लेकिन बुद्ध ने जिस लिए ये शब्द कहे थे, क्या वो पूरे हो गए? नहीं हुए। बुद्ध के शब्द तो पूरे होते अगर इस संसार से दुख विदा हो जाता।
सभी सुखी हो जाते हैं। तो बुद्ध कहते हैं पहले सुखी हो जाओ, क्योंकि ये एक सीढ़ी है। ऐसा नहीं कि बुद्ध जानते हैं, बुद्ध जानते हैं वह कोई अज्ञात शक्ति है और मनुष्य उसे जान नहीं सकता। भली भांति जानते हैं। जब साधारण आइंस्टीन जानता है तो वह जाना नहीं जा सकता, तो भला बुद्ध ना जानते होंगे। बुद्ध जानते हैं, लेकिन बुद्ध का मंतव्य क्या है? बुद्ध का मंतव्य ये है कि आप व्यर्थ की डिस्कशन में मत पड़ो, क्यों वक्त खराब कर रहे हो? जितने वक्त में आप डिस्कशन करते हो परमात्मा है कि नहीं है, अपनी अपनी पोथियां खोल लेते हो, तर्क देते हो, तर्क सुनते हो, इतनी देर में आप सुखी हो सकते हो। आप पूरी जिंदगी जाया कर देते हो, लेकिन सुख नहीं मिलता। अंत तक आदमी दुखी ही यहां से विदा हो जाता है। और यही बुद्ध ने चाहा था। बुद्ध कहते हैं कि आस्था बाद में ले आना, पहले पेट भर लेना, पहले सुखी हो जाना। और बुद्ध ये बात अपने अनुभव से कहते हैं। कैसे? बुद्ध राजपुत्र थे, सभी भोग भोग लिए थे, दास दासियां थीं, सब कुछ था, सब कुछ था जो आपको चाहिए, जिसके पीछे आप दिन भर रात भागे चले जा रहे हो, वह बुद्ध के पास था। और बुद्ध जानते हैं कि सब कुछ होते हुए भी मैं सुखी नहीं था। तो बुद्ध ने जब देखा कि मेरे आसपास दुखी लोगों की कतार है, सभी अपने अपने भिक्षा पत्र फैलाए खड़े हैं और उस भिक्षा पत्र में मांग क्या रहे हैं? सुख, सुख दे दो।
तो बुद्ध ने बात को एक तरफ निपटा दिया। वो कहते हैं दो सैभम शक्तियां नहीं चलेंगी, जो स्वयं से उत्पन्न हुई दो शक्तियां नहीं चलेंगी। और प्रकृति भी सैभम है और तुम परमात्मा को भी सैभम मानते हो। तुम एक शक्ति को सैभम मानते हो कि वह खुद से प्रकट हुई है, सेल्फ जनरेटेड, उसको किसी ने पैदा नहीं किया। और इन शब्दों को बोलने के पीछे बुद्ध का विराट स्वयं का अनुभव था। बुद्ध कोई शास्त्र, किताब, गुरु के द्वारा बताए गए शब्द, इनके द्वारा आपको कुछ नहीं बता रहे हैं। बुद्ध अपने जीवन को जी के बता रहे हैं। बुद्ध का ज्ञान उधार ज्ञान नहीं है। बुद्ध का ज्ञान भीतर से आया हुआ, खुद के अनुभव से जन्मा हुआ ज्ञान है। भला बुद्ध से ज्यादा अच्छी तरह कौन जानता होगा कि सुख को भोगे बिना आनंद की तलाश शुरू नहीं होती। ये एक थीम है, इन शब्दों को सर्कल में रख लेना। सुख को भोगे बिना, सुख की सीढ़ी चढ़े बिना आनंद की सीढ़ी नहीं चढ़ा जा सकता। और सभी संतों ने किसी न किसी ढंग से ये बात कही। कबीर ने कहा, भूखे भजन न होई गोपाला, ये लो अपनी कंठी माला। किसी न किसी रूप में सभी ने कहा, किसी ने कहा नहीं तो उनकी जिंदगी बताती है। जैनियों के, जैन धर्म के 24 के 24 तीर्थंकर राजा हुए। और जो हम अष्टावक्र और जनक का संवाद सुनाते हैं, जनक भी राजा हुए। ये जो इक्का दुक्का लोग पहुंच जाते हैं, कबीर जैसे, नानक जैसे, ये रास्ता अलग है। ये पिछले जन्मों के तृप्त लोग हैं जो अपने संस्कार तृप्ति के साथ लेके आए हैं। भोगा इन्होंने भी, लेकिन अपना सब काम तमाम कर लिया पिछले जन्म में, जिसे आप जानते हैं।
लेकिन एक बात साफ है कि आप परमात्मा को छोड़ो, पहले तो सुख के साधन पैदा करो। यही बुद्ध ने देखा। बुद्ध ने देखा कि चीत्कार मची हुई है, हाहाकार, भूखे पेटों की हाहाकार, तानाशाहों के दिमाग के ऊपर राज करने की प्रवृत्ति से हाहाकार है। भला ये भी कोई प्रवृत्ति हुई? एक व्यक्ति कहे सिकंदर कि मैं सारी दुनिया के ऊपर राज करूं, क्या इसे पागल खाने में ठूस नहीं देना चाहिए? क्योंकि इस एक आदमी के कारण अरबों आदमी दुख भोग रहे हैं। एक मुसोलिनी के कारण, एक हिटलर के कारण अरबों लोग दुख भोग रहे हैं, और सिर्फ उसकी एक इस मूर्खता के कारण कि मैं सारी धरा पर राज करूं। वह नए नए जाल फैलाता है, वह नए नए अन्वेषण ईजाद करता है, वह झूठ सच सबका सहारा लेता है, लेकिन उसकी भीतर की इच्छा क्या है कि मैं सारी धरा पर राज करूं। और यह इच्छा एक मूढ़ इच्छा है, मूर्ख इच्छा है। इन लोगों ने राज शब्द का असली अर्थ नहीं समझा है। बुद्ध अच्छी तरह से जानते हैं, जब पेट भर जाता है, जब सारे सुख भोग लिए जाते हैं, तो एक उमंग भीतर से आती है और वो उमंग सच्ची होती है। इतिहास से सिर्फ एक सबक ले लेना, ज्यादा सबक इतिहास में होते भी नहीं। ज्यादा सबक तो तुम्हें अपनी आत्मा के अनुभवों से मिलेंगे, लेकिन इतिहास से एक सबक ले लेना। क्या इतिहास से ये सबक ले लेना कि इस दुनिया में जितनी कत्लोगारत हुई, जितने दुखों में बढ़ोतरियां हुई, जितनी हिंसा, घृणा, नफरत के बीज बोए गए, वो कुछ गिनती चुनती के लोगों के द्वारा बोए गए। वो चाहे हिटलर हो, मुसोलिनी हो, चंगेज हो, माओ हो, स्टालिन हो, और इस धरती पर प्रेम में जितने लोगों ने आपस में गलवकड़ियां डाली, गले लगे, प्रेम के आंसू बहे, प्रेम की खुमारी में मदहोश हो गए, चारों तरफ प्रेम की खुशबू लहलहाने लगी, वो भी कुछ इक्का दुक्का लोगों के कारण हुई। नफरत भी कुछ इक्का लुक्का दुख लोगों के कारण हुई और सुगंधी भी कुछ गिनती चुनती के आदमियों के कारण। नफरत जिन्होंने बोई वो दुनिया का इतना विध्वंस कर गए कि जितना आप सोच भी नहीं सकते। और प्रेम के फैलाने वालों ने, बुद्ध जैसे लोगों ने, अहिंसावादी लोगों ने जितना आनंद फैलाया, उन्होंने बड़ी कोशिश की कि नफरत को कैसे मिटा दिया जाए, क्योंकि अंततः यह नफरत अपने ही घरों को आग लगा देती है। मेरे इन शब्दों को फिर नोट कर लेना। जो चिंगारी आपने दूसरों के घरों को जलाने के लिए भड़काई थी, तुम्हें पता नहीं कि उसके पड़ोस में आपका घर भी है, तो जद में आपके घर भी आएंगे, आप बच नहीं सको। ये दर्द से भरी आहें, ये चीत्कार से भरी आवाजें, ये आपको भी भीतर से आंदोलित करेंगे। बुद्ध ने कहा कि आपका सही सवाल कुछ भी हो सकता है, लेकिन सही मांग कुछ भी नहीं हो सकती। सही मांग तो एक है, क्या है? सही मांग है आपकी सुख, और उस सुख की प्राप्ति के लिए ही आप परमात्मा की पूजा करते हो। बड़ा सुंदर कॉन्सेप्ट था। सुख की प्राप्ति के लिए आप परमात्मा की पूजा करते हो। ध्यान में रखना, दुखी व्यक्ति ही मंदिर में जाता है। कभी आपने ख्याल किया? जब आपके ऊपर कोई विपत्ति होती है, आप दुखी होते हो, कोई संकट आ गया होता है, तो ही आप मंदिर में जाते हो माथा टेकने के लिए, अन्यथा आपको पता ही नहीं होता कि मंदिर भी जाना है। या तो लोग डर के कारण जाते हैं कभी दुख आ ना जाए, या आ, या आप मंदिर में जाते हो दुख को मिटाने के लिए, लेकिन बेस में दुखी ही है। दो कारणों से आप मंदिर में जाते हो, मस्जिद में जाते हो, चर्चों में जाते हो, गुरुद्वारों में जाते हो। या तो दुख आ गया है उसकी निवृत्ति हो जाए, या दुख आए ही ना इसका कोई हीला वसीला बन जाए, लेकिन बेस में दुखी ही रहता है। आप दुख नहीं चाहते। और यही बुद्ध ने चाहा कि यह सीढ़ी थी पहली, आप समझ नहीं पाए। जैसे इस बिटिया ने कहा, समझ नहीं आता क्या करूं, कौन से भगवान को मानूं, मानूं या ना मानूं। यह उलझ गई है। और इसे उलझाया किसने? उलझाया हम ही ने, हम जैसे धर्म गुरुओं ने, हमारे लिखे हुए शास्त्रों ने। यह उलझ गई, सबने अलग अलग भाषा इस्तेमाल की और यह बिटिया उलझ गई। लेकिन एक बड़ा सुंदर एक्सट्रैक्ट है इसके प्रश्न में कि अगर सारे लेखा जोखे कर्मों के हिसाब प्रकृति ही रखती है तो परमात्मा को मानने की आवश्यकता क्या है? बिल्कुल सही प्रश्न है, यही प्रश्न होना चाहिए। बुद्ध ने भी यही कहा, प्रकृति ही सफिशिएंट है, पर्याप्त है, ईश्वर को मानने की कोई आवश्यकता नहीं। ठीक कहा, तो छोड़ दो ईश्वर को, क्या कराना है ईश्वर से? आप अपनी प्रकृति में आ जाओ, मेहनत करो, प्रयास करो, पढ़ाई करो, सब कुछ सुखी हो जाओ। सुखी होने का तात्पर्य मैं लेता हूं, पदार्थ जोड़ लो, पदार्थ जोड़ लो, सुख के साधन जोड़ लो, तख्त तो ताज इकट्ठे कर लो, और फिर ही कोई बुद्ध बन पाता है, फिर ही कोई महावीर बन पाता है, फिर ही कोई जैन धर्म के 24 तीर्थंकरों में तीर्थंकर बन पाता है। जरा सोचिए कि किसी मरीज को कैंसर की बीमारी है और उसको भूख भी लगी है, तो पहले कौन सी व्याधि मिटानी चाहिए? कैंसर की बीमारी भी एक बड़ी व्याधि है और भूख भी एक व्याधि है, तो कौन सी व्याधि पहले मिटाओगे? भूख। भूख पहले मिटानी पड़ेगी, क्योंकि पेट अभी मांगता है। कैंसर का इलाज तो भूख मिटने के बाद भी हो जाएगा, वरन ज्यादा अच्छी तरह से होगा। बिल्कुल प्रकृति लेखा जोखा रखती है। और अगर कोई परमात्मा की गणना भी करता है, मान्यता भी करता है, तो वह प्रकृति के न्यायकारी संविधान से परे नहीं होता। वो कहता है परमात्मा ने एक न्यायिक व्यवस्था बनाई है, वो है प्रकृति, और वह सारा कुछ संभाल रही है, तो परमात्मा की आवश्यकता क्या है? यही बुद्ध कहते हैं, क्योंकि बुद्ध के आसपास भीड़ है, सदा से बुद्धों के आसपास ऐसे ही लोगों की भीड़ रही है। मैं रोज देखता हूं, मुझे रोज लोग कह देते हैं, बाबा आपकी तो कोई तमन्ना शेष नहीं, ना खाने की, ना पीने की, ना टहलने की, ना तीर्थ यात्रा करने की, ना हिल स्टेशन भ्रमण करने की, ना कोई स्वादिष्ट व्यंजन खाने की, लेकिन हम लोग क्या करें, हमारे भीतर तो बड़ी इच्छाएं हैं, उछल उछल के बाहर आती हैं, हम क्या करें? मैंने कहा तुम भोग के साधन पैदा करो, मैं कोई वासनाओं को दबा के थोड़े बैठा हूं, मुझे वासनाएं तुच्छ लगी, मुझे वासनाओं का होना व्यर्थ लगा। वासनाओं से कोई हल नहीं होता, वासनाएं उलझाती हैं, इसलिए मैं बैठ गया। वासनाओं ने हल्ला गुल्ला शोर मचाना बंद कर दिया, मैं शांति से बैठा, लेकिन आपसे नहीं कहता। अब अगर बैठ भी जाओगे तो बाबा नानक ने कहा है, चुप्पे चुप न हो वही जय लाए रहा लिवतार। अगर आप होठों को सी भी लोगे, मौन हो जाओगे, शांत हो जाओगे, आवाज ना आएगी। लेकिन क्या आप चुप हो गए? चुप्पे चुप न हो गई जय लाए रहा लिवतार। बाहर से देखने में लगोगे आप कि यह व्यक्ति बड़े ध्यान मुद्रा में बैठा है, आनंद का रस पी रहा है, लेकिन बाबा कहते हैं कि भीतर के उस मन तो बोलता रहेगा, उसका क्या करोगे? और असली रोग तो मन है जो सदा बोलता रहता है, सोते जगते चलते फिरते संसार में भ्रमण करते आराम करते, यहां तक कि आप नींद में भी बोलते रहते हो। तो आपकी असली व्याधि क्या है? मन। मन बोलता हुआ मन आपकी असली व्याधि है। कहीं परमात्मा ने कोई होर्डिंग लगा रखा है जिसके ऊपर बड़े अक्षरों में लिखा हुआ मिले आपको कि अगर आप मुझे मानोगे तो सुखी होगे, नहीं मानोगे तो सुखी नहीं होगे। कहीं नहीं लिखा हुआ है। परमात्मा नहीं कहता कि मुझे मानो, फिर क्यों मानना है? ये आपके वेद शास्त्र कहते हैं कि वह है, वह है, ये उनका अनुभव है, ये आपका अनुभव नहीं है। आप क्यों मानो? आप मत मानो, सिर्फ प्रकृति के नियमों को मानो। पाप मत करो, झूठ मत बोलो, किसी का मन ना दुखाओ, किसी से छल ना करो। आप यहां से शुरू करो। प्रकृति का सिद्धांत आपको सही फल दे, ऐसा काम करो, जिसे हम पुण्य कहते हैं। बांटो अगर आपके पास ज्यादा है तो, अगर ज्यादा नहीं है तो खुद पेट भर लो।
लेकिन परमात्मा की मानने की कोई आवश्यकता कहीं है ही नहीं। अभी जिस तल पर तुम हो और बुद्धों के आसपास ऐसे ही लोगों की कतारें जुट जाती। मैं अच्छी तरह से जानता हूं कि कैसे कैसे लोग कैसी कैसी वासनाओं को मन के भीतर रख के लीपा पोती करके क्लोरोक्वीन के ऊपर शुगर कोटेड कर कर मेरे पास आ जाते हैं। भीतर कोई तमन्ना है, बाहर सिर्फ दर्शन करने की तमन्ना है। अब दर्शन करने की तमन्ना है उनकी, है तो किसी लोभ के कारण है, ये मैं अच्छी तरह से जानता हूं। अन्यथा दर्शनों में रखा भी क्या है? इस पचास साठ किलो के पंच तत्व के पुतले में क्या है? कुछ भी तो नहीं। दर्शन करने के लिए है क्या? यही माटी का पुतला है जो एक दिन माटी बिखर जाएगी, डिसइंटीग्रेट हो जाएगी, स्कैटर हो जाएगी, कुछ भी नहीं। लेकिन मैं जानता हूं कि लोगों के मन के भीतर कोई तकलीफ है, किसी को कोई कष्ट है, किसी को कोई कष्ट है, किसी को कोई कष्ट है। बस बुद्ध आपकी नब्ज को पकड़ लेते हैं, बुद्ध आपकी दुखती रग को पकड़ लेते हैं। बुद्ध कहते हैं कि देखिए परमात्मा की बात मत करो, अभी बात करो कि तुम दुखी हो, अभी बात करो कि तुम सुखी कैसे हो जाओ, बस दूसरी बात छेड़ो ही मत। बिल्कुल सीधा रास्ता आपको दिखलाते हैं। और ये बुद्ध का खुद का स्वयं का अनुभव है। अगर बुद्ध किसी गरीब घर के अंदर जन्मे होते और किसी पार्टी के अंदर गए होते तो ऐसी क्रांति घटित नहीं होती थी। बुद्ध अगर संसार में पले होते तो उन्हें पता लग जाना था बहुत छोटी उम्र में कि मृत्यु होती है। और शुद्धोधन ने सबसे बड़ी गलती ये कर दी कि जो उसको सत्य के दर्शन नहीं होने दिए, सभी सुख सुविधाओं से संपन्न उसे जिंदगी दे दी और दुनिया से बिल्कुल दूर, जबकि जो सही वास्तविकता है वो बुद्ध से छिपा ली गई, मृत्यु की। और जब पहले दिन बाहर निकले बुद्ध, सब तरफ मृत्यु ही तो है, मृत्यु ही अपना नंगा नाच खेल रही है और मृत्यु ही से तो तुम्हें छुपाया गया। और वही चोट लग गई बुद्ध को, क्या मैं भी मरूंगा चेतक, मैं भी मरूंगा, क्या मैं भी बूढ़ा होऊँगा, क्या मैं भी बीमार होऊँगा, रोगी होऊँगा, क्या मेरी भी कमर ऐसे ही झुक जाएगी? तो चेतक ने कहा, हाँ महाराज, बिल्कुल सभी के साथ ऐसा ही होता है। और ये अणु बम की तरह उनके हृदय के ऊपर एक आघात था। अगर शुद्धोधन ये गलती न करते तो बुद्ध पैदा न होते। बुद्ध पैदा ही तो हुए कि उनसे 25 वर्ष तक ये छुपाया गया कि जीवन का परम सत्य मृत्यु है। और जब परम सत्य छुपा लिया जाए तो रस छुपा लिया जाता है। तो व्यक्ति एक मुख्य चीज से वंचित हो गया। बुद्ध, मृत्यु होती है, बुढ़ापा होता है, बीमारी होती है, ये छुपा लिया गया। और जो चीज हम छुपा लेते हैं वह विस्फोटक होके बाहर निकलती है। यही तो आपकी वासनाओं के साथ होता है। मुझसे लोग पूछते हैं, आज ये बाबाओं के पास सिर हिलाती हुई औरतों की, आदमियों की कतारें लगी हैं और अपने आप को कहती हैं मेरे भीतर वो आ गया, मेरे भीतर वो आ गया, मेरे भीतर काली आ गई, मेरे भीतर पीली आ गई, मेरे भीतर हनुमान आ गया, मुझे जिन ने घेर लिया, मुझे भूत ने घेर लिया। ये क्या है? ये तुम्हारी दमित वासनाएं हैं जो पूर्ण नहीं हुई, तुमने दबा ली किसी समाज के भय के कारण, लोक लाज के भय के कारण। ये दमित वासनाएं हैं। ये बिल्कुल उस तरह से हैं जैसे आपने सब्जी कुकर में डालकर आग के ऊपर रखी हो और वाष्प बने पानी का, और आप जो ऊपर का वेट है वह वाष्प के भीतर के प्रेशर से निकलती है बाहर, और आप उसको बाहर निकल लेना दें तो आप, आपको पता है क्या होगा। फिर जब आप बिल्कुल ही नहीं निकलने दोगे तो विस्फोट होगा, और वह विस्फोट जानलेवा होगा। ऐसे ही लोग इन दुकानदारों के पास जाते हैं। ये मनोदूषित वृत्ति के लोग हैं। इन्होंने कुछ वासनाओं को छिपाया जो वासनाएं थी नहीं, लेकिन तुम्हारे ऋषियों ने, तथाकथित मुनियों ने तुमको समझा दिया कि ये वासनाएं इनमें नहीं जाना है, लेकिन आपके स्वभाव ने तो कहा कि इनमें जाना है। हमने क्रोध में भी जाना है, हमने काम में भी जाना है, उठी भीतर से कैसे रोकोगे? तो क्योंकि आपके मनीषी कह रहे हैं, गुरु कह रहे हैं कि नहीं, इन्हें नहीं भोगना है, तो आप दबाओगे और दबाओगे तो ये वाष्प भीतर ही भीतर इकट्ठा होता जाएगा और एक दिन फट जाएगा और आपका जितना बड़ा नुकसान होगा आप सोच भी नहीं सकते थे। आज यही नुकसान से भरे भरे लोग इन लोगों के पास जाते हैं। ये बाबा करौली, ये बागेश्वर धाम, ये शक्ति पुंज, क्या क्या नाम रखे हैं। ये आपकी उन दबाई हुई वासनाओं के बीमारियां हैं। दमित वासनाओं का उठना है विस्फोटक रूप से, और कुछ भी नहीं। लेकिन आप जब माने ही बैठे हो, एक व्यक्ति का रोज कमेंट मेरे पास आ जाता है, बाबा मुझे कोई दूसरी सिगरेट तंग करती है रोज। अब इसने मान ही लिया है कि मुझे कोई बुरी स्पिरिट नुकसान पहुंचाती है। मैं कहता हूं नहीं नहीं, कोई बुरी स्पिरिट नहीं है, तुम चलते चले जाओ, ये तुम्हारी दमित वासनाएं हैं, तुम बाहर जाके क्रिया योग करो और इनको बाहर निकाल दो, इनको वातावरण में निकाल दो। ये तुमने दबा ली थी किसी वक्त, तुम भूल गए। ये बाहर निकले बिना चैन नहीं आगा, आएगा आपको। लेकिन ये मानने को तैयार नहीं। और फिर जब कोई व्यक्ति मानने को तैयार नहीं, फिर देखिए, फिर आप, आप इन दुकानदारों के पास जाओगे।
मैंने आपसे बहुत बार कहा कि पुराने राजे बड़े समझदार थे। भगवान राम के घर में एक कोप भवन होता था और आपको पता नहीं सभी राजाओं के घर में एक कोप भवन होता था। उसमें क्या होता था? देखो, घर में लड़ाई झगड़े तो होते ही रहते हैं, मन मुटाव तो होते ही रहते हैं, बर्तन है तो खड़केंगे, आपस में विचार मिलते नहीं तो टकराते रहते हैं विचार भावनाएं, और ये क्रोध पैदा होता रहता है। कुछ प्रकृति प्रदत्त होते हैं, कुछ मानव प्रदत्त होते हैं। तो कोप भवन किस लिए था? इसलिए था। जब भी आप भर जाओ आपको पता चल जाएगा, भरे भरे से फिरोगे, उजड़े उजड़े से फिरोगे, तो कोप भवन में चले जाना, वो जाके वहां पर निकाल देना, कैथार्सिस कर लेना, रेचक रेचन कर लेना, ये सभी दमित वासनाएं निकल जाएंगी और आप हल्के हो जाओगे। ऐसे बीमार लोगों का मुल्क हमने बना लिया है। और ऐसा नहीं है कि एक धर्म में है, आज ये बीमारी सभी धर्मों में लग रही। आज ये ईसाई धर्म में मैंने पोस्टर देखे हैं, सभी धर्मों में है, कोई धर्म अछूता नहीं रहा है। अज्ञानता के कारण ऐसा हो रहा है। लेकिन अगर कोई संत बोलता भी है जो कारोबारी नहीं है, जो व्यापारी नहीं है, जिसका निहित स्वार्थ नहीं है और वो सत्य को जानता है। आखिरी बात मैंने जो कही उस पर गौर करना। जो कारोबारी नहीं है, जो व्यापारी नहीं है, जो लुटेरा नहीं है, जो डाकू नहीं है, और जिसका निहित स्वार्थ नहीं है और जो सत्य को जानता है कि सत्य है क्या, वास्तव में ये प्रेत आपके सिर के ऊपर बैठा है या इसने अपनी आत्मा को ढक लिया है। वो जब आपसे बोलता है कि नहीं कुछ नहीं है, तो आप उसकी बात मानते हैं, आप फिर इनकी चंगुल में फंस जाते हो। लेकिन कब तक बोलेंगे ये लोग? बोलते बोलते विदा हो जाएंगे और इनकी अगली पुश्तें आपको गुमराह करती ही रहेंगी। इनकी अगली पुश्तें भी आएंगी, इनकी पहले की पुश्तें भी यही कुछ करती रही।
ये कारोबार बढ़ता ही जाता है और आप जरा भी समझते नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। लोग मुझसे कहते हैं डरो, आपने कहा पितृलोक नहीं है, आपने कहा ये भूत लोक नहीं होता है, ये सभी आके तुम्हारा गला दबोचने की। मैंने कहा भाई तुम्हें क्या तकलीफ है, गला दबोचेंगे मेरा, मैं निपट लूंगा। आप काली के बारे में बोले, काली आपको दंडित करेगी, तो मैंने कहा मेरे पास लठ पड़ा है, हम्म, वो नहीं देखा, लठ पड़ा है मेरे पास, ऐसे कैसे काली आ जाएगी? तो मूर्ख हो, तुम्हें जो समझाता है तुम उसको ही मार देते हो, उसके निष्कर्षों को मार देते हो। वह तुम्हारे भीतर के कैथोरसिस करना चाहता है जो आपने मान्यताओं को थोप लिया है, क्योंकि ये मान्यताएं आपको खराब कर रही हैं। मान्यताएं सदा ही खराब करते हैं, वो चाहे कोई भी हो। परमात्मा को भी मान लोगे वो भी खराब करेंगे। मानने की बजाय मानना वो जो सत्य है, प्रकृति का सत्य मानना है। बुरा करोगे बुरा भोगोगे, भला करोगे भला भोगोगे, इसको मानने में कोई कठिनाई भी नहीं। कोई मैथ का फार्मूला मान लोगे, उसको मानने में कठिनाई क्या है? कोई कठिनाई नहीं, वह तुम्हारे सारे प्रश्न हल कर देगा। सत्य को मानने में कोई कठिनाई नहीं, बशर्ते के वो सत्य सत्य हो, वह असत्य ना हो। लेकिन आप सत्य के, आप दही के भुलेखे में कपास खा जाते हो, यही गलती है आपकी। सत्य को तो मान लो, सत्य को मानना ही पड़ेगा, तभी आप उस मार्ग पे अग्रसर हो पाओ। लेकिन आप सत्य के भ्रम में असत्य को मान लेते हो और यही आपके दुख का कारण बनता है। और आप सत्य और असत्य के भीतर भेद नहीं कर पाते, यहीं उलझ जाते हो। बुद्ध ने कहा, बिल्कुल ठीक कहा कि जरूरत क्या है परमात्मा को, देयर इज नो नीड। वह व्यर्थ है, वह सार्थक नहीं है। उसको मानो जो सार्थक है। प्रकृति के नियमों को मानो, प्रकृति को मानो। जैसा बोओगे वैसा काटोगे।
मुझे लोग कहते हैं, बाबा आप लोगों का इतना दिल दुखाते हो। जिन लोगों की काली के ऊपर श्रद्धा है उनका मन दुखता है, जिन लोगों का राम के ऊपर श्रद्धा है उनका मन दुखता है, कृष्ण के ऊपर श्रद्धा है उनका मन दुखता है। क्या आपको पाप नहीं लगता? मैंने कहा नहीं। गलत मान्यताओं को तोड़ने में जरा भी पाप नहीं, और सही मान्यताएं तोड़नी असंभव है। मैं कैसे कह दूं कि ये नाक नहीं, आप मानो? मैं कैसे कह दूं कि ये आंखें नहीं? वो मानना गलत होगा। अगर मैं जो कहता हूं वो मैं जानता हूं, इसलिए मैं कहता हूं। ऐसे ही नहीं मैं कहता हूं कि इन कालियों पीलियों के लिए मेरे पास लठ रखा है और सरेआम बोलता हूं। और देखिए जो इसके भगत थे काली के, रामकृष्ण परमहंस, आखिर में तोतापुरी ने कहा देखिए बात सुनो, ऐसे बात नहीं चलेगी, इसकी तो गर्दन उड़ानी पड़ेगी आपको। सविकल्प समाधि का आनंद कब तक लेते रहो? निर्विकल्प समाधि की अगर उम्मीद जगी है, भीतर से कामना जगी है, तो फिर इस काली की गर्दन तो काटनी पड़ेगी भाई। देखो आप काटना चाहते हो, निर्विकल्प की इच्छा जग रही है, कहते जग तो रही है, कुछ ऐसा लगता है जैसे हृदय के भीतर कमी रह गई हो। सुखी बहुत हूं, लेकिन कोई कांटा खड़कता रहता है, कोई कांटा चुभता रहता है हृदय में। इस हृदय में चुभते हुए कांटों का निराकरण बताइए। तोतापुरी ने कहा देखिए निराकरण तो मैं कर दूंगा, लेकिन फिर इस काली की गर्दन को धड़म से तलवार लेके काट पाओगे? संकोच हुआ, छह दिन के लिए संकोच हुआ, नहीं काट पाए। और तोतापुरी बोले ठीक है, फिर आप नहीं काट पाओगे, क्योंकि ये बहुत पुराने संस्कार हैं, आपको भी पुराने संस्कार हैं। मैं शरीर हूं, मैं मन हूं, मैं इंद्रियां हूं, कहां कटते हैं इतने पुराने संस्कार? रामकृष्ण परमहंस में तो इसी जन्म के संस्कार हैं।
काली माता से प्रेम हो गया है, काली माता से ममता हो गई है, उसके चरणों में स्वर्ग है। लेकिन आपको तो न जाने अनंत जन्मों के संस्कार घेरे हुए और अनंत जन्मों में आप एक ही चीज दोहराते रहे हो, जानो या ना जानो, मैं शरीर हूं, मैं मन हूं। और ये चिपकाहट सुमेरु पत्थर की तरह, हिमालय पत्थर की तरह घनी हो गई। अब मुझे लोग कहते हैं बाबा थोड़ी चोट तो किया करो, गर्दन आपके हवाले कर दी है, लेकिन चोट सुनार की किया करो। मैंने कहा देखिए बात यह है, अगर कीचड़ होता तो मैं सुनार की चोट कर देता, फिर धीरे धीरे मैं कोई पात्र लेता और कीचड़ को भर देता और बाहर फेंक देता। लेकिन मैं क्या करूं, आपकी मान्यताएं तो हिमालय पर्वत जैसी कठोर हो गई हैं, बजर जैसी कठोर हो गई हैं, तो उनको काटने के लिए तो सुनार की चोट काम ना करेगी, वहां तो लोहार का घन काम करेगा। पत्थरों को काटने के लिए कभी सुनार की हथौड़ी काम कर पाई नहीं। आपकी वासनाएं, आपकी ये संस्कार इतने पुराने हैं कि हिमालय के वज्र के रूप ले गए हैं, सुमेरु के वज्र के रूप ले गए हैं। आप कहते हो थोड़ा सा धीरे धीरे चोट किया करो, बाबा एकदम से धड़म से गिरा देते हो, एकदम से पता नहीं लगता, चारों खाने चित्त हो जाते हैं, अंधेरा ही अंधेरा नजर आने लगता है संसार में। तो भाई ऐसा ही होगा। देखो आपको ये तो बर्दाश्त करनी ही होगी, चोट तो मारूंगा ही, लेकिन ध्यान रखना आप नहीं मरोगे, आपकी व्यर्थ की चीजें मरेंगी, मैं ना मरूं, मरे संसार, संसार मरेगा, हिमालय पर्वत के वज्र मरेंगे, जमीन सपाट होगी, लेकिन तुम नहीं मरोगे। मोहे मिला जलावन हारा। और जब इस सारे हिमालय पर्वत के वज्रों को मैं साफ कर दूंगा, नीचे से साफ धरातल निकल आएगा, बस तब आपको पता चलेगा, अरे मैं तो ये वज्र था ही नहीं, मैं तो ये पत्थर था ही नहीं, मैंने तो इतने जन्मों से व्यर्थ में ही दुख झेला।
आप गुरु को अर्पण करते हो तो भाग मत जाना। आपने यही कुछ पिछले जन्मों में भी किया है। या तो गुरुओं को आपने मार दिया, गुरुओं को आपने तिरस्कार किया, गालियां निकाली, बद्दी बद्दी व्यवहार किए, और या फिर आपने कहा देखिए देखिए गुरुजी, आप थोड़ी सी सुनार की चोट किया करो, ये भावनाएं आहत होती हैं। भाई भावनाएं तुम्हारी ही बनाई हुई हैं, तुमने ही बनाई हैं, इसमें गुरु का क्या दोष? फिर गुरु के पास ही मत मत जाओ। किसने कहा था तुम्हें? अब भीतर से उमंग भी उठती है, उस अमृत को पीने की बड़ी तमन्ना उठती है, बड़ी ललक उठती है, और आप इस चोट को, घन की चोट को बर्दाश्त भी नहीं कर पाते। ऐसा कैसे हो सकता है? सर्जन के पास भी जाते हो और तुम कहते हो देखो भाई चीरा फाड़ी मत करना और कैंसर का इलाज कर देना। जो कैंसर युक्त नाड़ियां हैं, फोड़े को निकालना मत। लेकिन फिर सर्जन कहेगा फिर तो आप अपने घर चले जाओ, ज्यादा बेहतर रहेगा, मेरे पास ऐसा कोई इलाज नहीं जो मैं बिना चीर फाड़ किए आपका इलाज कर दूं। मैं सर्जन हूं, मेरा काम ही चीर फाड़ है। नहीं चीर फाड़ करवानी, अपने घर चले जाओ। रोज मेरे पास ऐसे लोग आते हो, मैं रोज बोलता हूं, कमाल की बात, लेकिन पल्ले नहीं पड़ती आपके। फिर तुम कहते हो मैं तो बहुत चाहता हूं आनंद को पाना। क्या खाक चाहते हो? आनंद को पाना चाहते हो तो सिर नीचे कर लो और घन पड़ने दो अपने सिर के ऊपर, मूसली में सिर दे दो, उखलों से डरो मत, ये उखल पड़ेंगे। और भाई अगर नहीं आप उखलों का दर्द सहन कर सकते तो घर ही बैठे रहो। फिर कौन कहता है किसी गुरु के पास जाओ? फिर लोभी आपको बुलाएंगे बड़े बड़े बैनर लगा के, यहां योग निद्रा का अभ्यास हो रहा है, जाओ। ये सभी वो लोग हैं जो सुनार की चोट करते हैं और उससे कुछ होने वाला नहीं। यहां तो घन चाहिए लोहार के, मोटे मोटे घन चाहिए जिनको उठाने में भी तकलीफ होती है।
परमात्मा को क्यों माने? और फिर कितने परमात्मा हैं? जब मसला ही, मुद्दा ही छोड़ दो, परमात्मा को ही न मानो। कितने परमात्मा हैं, कौन कौन से परमात्मा हैं, कौन कौन सा परमात्मा क्या कुछ करता है, उसका रूप रंग कैसा, उसका मुखड़ा कैसा, उसके हाथ में कितने हाथ हैं, कौन कौन से हाथ में क्या क्या लिया हुआ है, ये सब छोड़ दो। जब परमात्मा को मानना ही नहीं, आवश्यकता ही नहीं, तो आप प्रकृति के सिद्धांत में आ जाओ और प्रकृति सब कुछ ठीक कर देगी। पहली बात, प्रकृति को मान लो। खुद की पैदाइश प्रकृति, सैपम परमात्मा को मत मानो, सैपम प्रकृति को मान लो, क्योंकि वो आपको दिखती है और आपका मन भी संतुष्ट होता है, क्योंकि जो दिखता है उसको आप मान लेने को तैयार हो जाते हो। जो दिखता ही नहीं, परमात्मा दिखाई ही नहीं देता, उसको आपका मन मानने को तैयार ही नहीं होता, तो आप नकली नकली बन जाते हो। इसलिए आज सभी दुनिया में नकली आस्तिकों की कतार है। आप कहीं भी चले जाओ, नकली दर्शन को, भगवान के नकली दर्शन को लोग खड़े हैं, और क्या है? कुछ भी नहीं। वो लोहे की मूर्ति है, पत्थर की मूर्ति है, या किसी भी चीज की मूर्ति है, बस मूर्ति है और कुछ नहीं। देखिए, व्यापारियों ने तो अपना व्यापार साधना ही होता है। तुम क्यों मूर्ख बने जा रहे हो, मैं तुमसे पूछता हूं। लेकिन मैं जानता हूं तुम मानने वाले हो नहीं, तुम उसी राह पे चलते जाओगे। गुरु लाख बकवास कर ले, कितना बोले बुद्ध, कितना बोले महावीर, कितना बोले ओशो, कितना बोले। आप संत को सिर्फ उसी वक्त तक मांगते हो, मानते हो, जब तक कि संत जलकर राख नहीं होता, मर नहीं जाता। जब संत मरा, राख हुआ, तो आप फौरन उसकी मजारों पे जाकर घेर लेते हो आसपास। क्यों? अब कोई तकलीफ नहीं। जिंदा संत कोई कबाड़ा करेगा, कोई ना कोई गटर मटर करेगा। ये मुर्दा संत है, राख कुछ नहीं कहेगा। अब मजे से इसके आसपास बैठो और आप सभी मुर्दों की राख के आसपास इकट्ठे हुए लोग हो। कोई जीसस की राख के आसपास बैठा, कोई जरथुस्त की, कोई सोक्रेटिस की, कोई मंसूर की, कोई ओशो की, कोई नानक की, कोई कबीर की, सब आप आसपास बैठे हो, लेकिन राख के आसपास बैठे हो। राख तकलीफ नहीं देती, राख आपकी भावनाओं के साथ कोई खिलवाड़ नहीं करती, छेड़छाड़ नहीं करती। राख तो राख है, उसके पास बैठने में जरा भी तकलीफ नहीं होती, क्योंकि यह राख कोई चटर पटर करती है। लेकिन जिंदा गुरु के पास बैठने में बड़ी तकलीफ होती है। ये जो आज राख हैं, जब कल जिंदा थे तो आप इनसे भी ऐसा ही घबराते थे, आप कबीर से भी ऐसा ही घबराते थे, आप नानक से भी ऐसा ही घबराते थे, बुद्ध से भी ऐसा ही घबराते थे। फिर आप कहते थे कि कृष्ण अच्छे थे। राखों से प्यार करना आपका स्वभाव बन गया है, राखों की पूजा करनी आपका स्वभाव बन गया है, इसलिए आप राखों की ही पूजा कर रहे हो। राखों की ही पूजा करते करते राख हो जाओगे। भस्मों की पूजा करते करते खुद भी भस्म हो जाओगे। कोई क्रांति घटित नहीं होगी तुम्हारे भीतर, तुम सुखी नहीं हो पाओगे। और बुद्ध यही कहते हैं कि छोड़ो परमात्मा को, तुमने लेना क्या है, तुम सुखी हो जाओ पहले। और बुद्ध जी अपने अनुभव से कहते हैं, क्योंकि जब कोई सुखी होता है, आगे की बात समझ लेना, ये मोरल है, आखिरी बात। जब कोई महावीर, कोई बुद्ध सुखी हो जाता है, चौबीस के चौबीस तीर्थंकर जब जनक सुखी हो जाते हैं, तो फिर वो पूछते हैं, हे ब्रह्मर्षि अष्टावक्र, क्या सुख तो मिल गया, लेकिन सुख और आनंद में बड़ा फर्क है, क्योंकि वो आनंद की पुकार भीतर से अहर्निश गूंज रही, वह पुकार रहा है मुझे, लेकिन मैं कैसे जाऊंगा? सुखी तो बहुत हूं, सब है भोग के पदार्थ भोग लिए, लेकिन पाया कि सुख है नहीं। तो कृपया क्या कोई ऐसा है जो मुझे इस जन्म में उस आनंद तक ले जाए? सुखी तो मैं बहुत हूं, तो अष्टावक्र कहते हैं, इस जन्म में नहीं राजन, मैं तुम्हें जितना वक्त घोड़े की एक टाप से दूसरी टाप पर पैर रखने के लिए जो वक्त लगता है, मैं इतने ही वक्त में आपको वहां पहुंचा दूंगा। क्या तुम तैयार हो? जनक कहते हाँ प्रभु, मैं तैयार हूं। और इतनी ही देर में जनक पहुंच जाते हैं। सुख से आनंद का रास्ता बड़ा छोटा है। सुख से आनंद में छलांग आप जब चाहे लगा सकते हो। मुझे एक प्रश्न आया था किसी को कि क्या परमात्मा तक पहुंचना इतना ही आसान है जितना आप बता रहे हो? बिल्कुल इतना ही आसान है, बशर्ते कि आप सुखी हो जाओ। आप सुखों का अतिक्रमण कर लो। अगला शब्द बाद में बोलूंगा, वो अभी काम का नहीं है। आप सुखों का अति कर लो, भोग लो। और फिर क्या कहते हैं अष्टावक्र कि भोग से दुख मिलता है। बड़ा प्यारा शब्द है। आप चाहते हो सुख, आप भोग में भी उतरे थे सुख को पाने के लिए, लेकिन सुख मिलता नहीं। तो अष्टावक्र कहते हैं भोग से मिलेगा दुख, चाहत ही आपकी मिलेगा सुख, लेकिन मिलता है दुख। और दुख जब मिलता है तो आपको होता है वैराग्य। वैराग्य का अर्थ नहीं है भोगों में सुख, नाक मुड़ जाती है। और वैराग्य से होता है मुमुक्षु कि अगर फिर भोगों में सुख नहीं है तो मैं कैसे आनंद तक पहुंचूं, मैं मुक्त कैसे हो जाऊं? जंजीरें ही जंजीरें हैं मान्यताओं की, कैसे पहुंचूं? और जिस जिस व्यक्ति के भीतर मुमुक्षुत्व जन्म जाता है वह एक दिन मुक्त हो ही जाता है। तमन्ना होनी चाहिए, प्यास होनी चाहिए, पानी तो मिल ही जाया करता है, कोई ना कोई पानी पिलाने वाला, प्यास बुझाने वाला मिल ही जाया करता है, उसकी चिंता मत करना। लेकिन कितने जन्मों से तुम मौका चूकते चले जा रहे हो। सभी जन्म तुमने मौके का लाभ उठाने के चेष्टा नहीं की, व्यर्थ में गुजर गए।
तुझको मेरी ना मुझको तेरी, तुझको मेरी ना मुझको तेरी खबर आएगी, तुझको मेरी ना मुझको तेरी खबर आएगी, ईद अब के भी दबे पाम गुजर जाएगी। तुझको मेरी ना मुझको तेरी खबर जाएगी, ईद अब के भी दबे पाम गुजर जाएगी। बचना कहीं ईद दबे पाम गुजर ना जाए। धन्यवाद।